जय हिंद दोस्तों, मैं नितेश कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं SSC Arena में। दोस्तों आज हम करने वाले हैं idioms and phrases का पार्ट नंबर अठारह अल्फाबेट आई। और आज का वीडियो काफी इंपॉर्टेंट होगा एसएससी के किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन करने वाले एस्पिरेंट्स के लिए। इसमें एसएससी के प्रीवियस ईयर के जो मोस्ट रिपीटेड हैं और कुछ डिफरेंट भी idioms आपको देखने को मिलेंगे, तो आप लोग वीडियो को एंड तक देखिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक। पहला इडियम है हमारा in a trice, in a jiffy. In a trice, in a jiffy दोनों का सेम मीनिंग होता है इन ए हरी, यानी very quickly. So in a trice और इन ए जिफी आप दोनों याद रखिएगा, क्योंकि कई बार क्वेश्चन में आपको इन ए ट्राइस दे देगा और ऑप्शन में इन ए हरी या फिर वेरी क्विकली की जगह इन ए जिफी दे देगा, तो वहां पर आपको दोनों याद होने चाहिए। ठीक है, दोनों का मतलब होता है किसी भी काम को बहुत जल्दी क्विकली करना। अगला है in for a shock. In for a shock का मतलब होता है अचानक आई मुसीबत, to get sudden unpleasant experience. ठीक है, इन फॉर अ शॉक का मतलब ही होता है एकदम जैसे आप प्रिपेयर हैं for a shock. For a shock मतलब अचानक आई मुसीबत। अगला है in a pickle. In a pickle का मतलब होता है कठिन परिस्थितियों में, इन ए डिफिकल्ट और अनप्लीजेंट सिचुएशन। अब आप इसे कैसे याद रख सकते हैं, देखिए पिकल का मतलब क्या होता है, अचार। उसमें नमक वगैरह का काफी मिश्रण होता है, तो उसमें अगर आप ज्यादा नमक डाला जाता है अचार में, पता है क्यों? ताकि अंदर के बैक्टीरिया जो है वो मर जाएं। तो सोचिए कि ऐसी कंडीशन में है तो मतलब वो काफी डेंजरस सिचुएशन है। सो इन अ पिकल का मतलब होता है कठिन परिस्थिति में। आप इस तरीके से भी याद कर सकते हैं। अगला देखिए, अगला इडियम है आयरन फिस्ट। फिस्ट मतलब मुक्के को कहते हैं, मुट्ठी बंद करना, इसको कहते हैं फिस्ट। सो आयरन फिस्ट का मतलब हो जाएगा कि किसी भी चीज को काफी ज्यादा कठोर तरीके से नियंत्रण करना। Hand handed something with iron fist, iron fist. So इस treat people in severely manner. तो यहाँ पे दो वर्ड भी है, आप देखिए वो क्या है, एक है S E V E R. इस सेवर का मतलब होता है काटना, बीच में से किसी भी चीज को काटना, ठीक है, अलग करना। और एक होता है S E V E R E sever, इसका मतलब होता है डायर, भीषण, तीक्ष्ण, काफी भयंकर तरीके से, ठीक है, एकदम हार्श मैनर। सो ये सेवर यहाँ पे यूज किया गया है। आयरन फिस्ट मतलब किसी भी सिचुएशन को कड़ाई के साथ निपटाना।
अगला इडियम है हमारा in the nick of the time. In the nick of the time का मतलब होता है बिल्कुल ठीक समय पर, अपने उचित समय पर। मतलब ऐसा नहीं है कि जल्दीबाजी में कोई काम करना, काम को आराम से करना, जब उसका सही समय आएगा तब उसे करना, उसे कहते हैं in the nick of the time. Nick of the time का मतलब बिल्कुल ठीक समय पे। अगला है इन नो टाइम। अब इसे पढ़ के ही पता चल रहा है नो टाइम मतलब बिना समय, यानी कि बिना देरी किए, शीघ्र ही, वेरी क्विक इंडीड, यानी कि इन ए जिफी और इन ए हरी। अगला देखिए, अगला है नटशेल। नटशेल का मतलब क्या होता है? नटशेल का मतलब होता है किसी भी चीज को संदर्भ में बताना, मतलब शॉर्ट जो पैराग्राफ में करके बताना। जैसे हम वो आ, जो जैसे आंसर करते हैं किसी भी बड़े क्वेश्चन को छोटे में करके, तो संक्षेप में बताना, यानी कि कोई बड़ी स्टोरी है उसके मेन मेन पॉइंट को बताना, in brief form, in very brief form, ठीक है, इसे कहते हैं इन अ नटशेल। जैसे हम लोग प्रेसीज वगैरह लिखते हैं यानी वन बाय थर्ड के रूप में, तो वही हो गया, फालतू की चीजों को छोड़कर सिर्फ इंपॉर्टेंट चीजों को मेंशन करना। अगला है itching palm. Itching itching palm का मतलब देखिए, हाथों में खुजली होती है तो बोलते हैं ना पैसा आएगा, हिंदी में हम कहावत कहते हैं हाथों में खुजली हो रहा है आपके, मतलब आपको पैसा मिलने वाला है। तो इचिंग पाम का मतलब होता है रिश्वत लेने की आदत होना, craving for bribe. Crave for something का मतलब होता है किसी का लालच होना, किसी के लिए ललायित होना। सो ब्राइब लेने का एकदम आदी होना, इचिंग पाम। जी अल्फाबेट में मैंने आपको करवाया था ग्रीसिंग पाम और grease the palm. Grease the palm का मतलब होता था रिश्वत देना। ग्रीस सब हाथ पे लगाएंगे, ग्रीस वगैरह तो फिसलेगा ना आपके हाथ से, तो ग्रीस the palm का मतलब रिश्वत देना, इचिंग पाम का मतलब रिश्वत लेना। अगला है in the in cold blood. In cold blood का मतलब होता है जब खून जमा हुआ हो, कोई भी भाव या प्रक्रिया नहीं दे रहा हो, बिना किसी मानवीय भावना के, विदाउट कंपंक्शन। कंपंक्शन मतलब एक तरीके से दया, विदाउट कंपंक्शन और ह्यूमन फीलिंग्स। आपने सुना होगा cold blooded murder. So cold blooded murder का मतलब क्या होता है? उसका मतलब होता है बहुत ही बुरी मौत देना बिना किसी दया भावना के। सो इन कोल्ड ब्लड का मतलब हो गया फीलिंगलेस। अगला है in a flutter. In a flutter का मतलब होता है एक्साइटेड, यानी बहुत ज्यादा उत्साहित। फ्लूटर का मतलब क्या होता है? फ्लूटर का मतलब होता है जैसे चिड़िया फड़फड़ाती है ना, तो मतलब बहुत ज्यादा उत्साहित है, मतलब बहुत तेज से फड़फड़ा रही है, सो उसे बोलेंगे इन अ फ्लटर, मतलब टू बी एक्साइटेड। मैंने आपको बताया था गो बनाना, है ना, गो बनाना मैंने बताया था अल्फाबेट जी में, जिसका मतलब होता है बहुत ज्यादा उत्साहित होना। एक और मैंने बताया था गो नट्स।
गो नट्स का मतलब भी होता है बहुत ज्यादा उत्साहित होना, ठीक है। एक बताया था मैंने गंग हो, गंग हो मैंने बताया था जैसे गैंग में मिल करके मस्ती करना, हो हल्ला, बहुत ज्यादा एक्साइटेड होना। तो ये तीनों आप याद रखिए, चारों idioms ही हैं जो बार बार एसएससी में पूछे जाते हैं। अगला है इन काहूट्स। इन काहूट्स का मतलब होता है किसी के साथ षड्यंत्र में होना, है ना, to be a part of conspiracy with someone. काफी इंपॉर्टेंट है, ये भी पूछा जाता है। अगला है in the same boat. In the same boat का मतलब हो गया एक ही हालात में, शेयरिंग the same problems, ठीक है। जैसे कि एसएससी करने वाले बच्चे ज्यादातर सेम बोट में ही ट्रैवल कर रहे होते हैं, उनकी सिचुएशन सेम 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 ही होती है। अगला देखिए in high spirits. In high spirits का मतलब होता है उत्साह से एवं प्रसन्नता से ओतप्रोत, मतलब मतलब बोलते हैं ना सातवें आसमान में होना, इन हाई स्पिरिट यानी cheerful and full hope of full of hope and enthusiasm. अच्छा, मैंने आपको लास्ट अल्फाबेट एच वाले में बताया था होपिंग अगेंस्ट होप। आप मुझे इसका मतलब बताइए कमेंट बॉक्स में क्या होता है होपिंग अगेंस्ट होप, ये मैंने लास्ट वीडियो में करवाया था। अगला इडियम है हमारा in a way. In a way का मतलब होता है आशावादी होना, होपफुल होना, ठीक है। इन ए वे का मतलब हो गया जैसे आशावादी होना, मतलब को, कोई रास्ता है अभी भी निकला हुआ, we are in a way, हम अभी भी उम्मीद में हैं, ठीक है। मुझे बताइए होपिंग अगेंस्ट होप का क्या मतलब होता है। इन ए फॉग, इसका मतलब बताइए। इन ए फॉग, देखिए इन ए फॉग का मतलब होता है confuse, not able to understand. आप जरा बताइए फॉग होता कब है? विंटर के मौसम में सुबह सुबह, रात को, कई बार आप देखेंगे दिन में भी जो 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 वाटर मॉलिक्यूल है एच टू ओ, वो जो धूल मिट्टी के साथ बन करके फॉग बन जाता है, तो उसमें हमें कुछ दिखाई देता है क्या? नहीं। तो उसमें हम काफी कंफ्यूज होते हैं क्योंकि हमें थोड़ी सी आगे के आगे कुछ दिखाई दे ही नहीं रहा दे ही नहीं रहा होता, हम कुछ भी समझने के एबल नहीं होते उस time. So in a fog मतलब दुविधा में, confused, not able to understand, ठीक है। अगला देखिए in a fix. In a fix का मतलब होता है इन अ डिफिकल्ट सिचुएशन, मुसीबत में होना, ठीक है। इन ए फिक्स का मतलब होता है मुसीबत में होना, याद रखिएगा इसे भी।
नेक्स्ट है आइवरी टावर। आइवरी टावर किसे कहते हैं? आइवरी टावर कहते हैं काल्पनिक दुनिया जहां सब कुछ अच्छा हो, इमेजिनरी वर्ल्ड। आप लोगों ने आ, कई सारी जो कार्टून की मूवी जो होती है मूवीज, स्पेशली प्रिंसेस की, बारबी डॉल्स की, उसमें जादूगरनी क्या करती है, राजकुमारी को एक या फिर कई राजकुमारियों के साथ ऐसा किया जाता है, उनको आइवरी टावर में रखा जाता है। वो कोई आइवरी टावर नहीं होता, बस उसको बता रहा हूं मैं, आइवरी टावर टावर सा होता है। उनको बाहर की दुनिया के बारे में कुछ पता ही नहीं होता, सुख दुख, दुनियादारी, गरीबी, क्या कुछ भी नहीं पता होता उनको, बस अपनी ऐसी जिंदगी मौज मस्ती वाली मिल रही होती है। तो वो जैसी जगह होते हैं उसे कहते हैं आइवरी टावर। और इसे इमेजिनरी वर्ल्ड भी कह सकते हैं। क्यों? क्योंकि ऐसी चीजें इमेजिनरी ही की जाती हैं आजकल तो सिर्फ। तो इमेजिनरी वर्ल्ड ये आइवरी टावर या फिर ऐसी जगह जहां पर प्रिटेंड किया जाता है कि सब कुछ अच्छा है। अगला है in the good books of. In the good books of का मतलब होता है इन फेवर ऑफ, के पक्ष में होना, किसी की अच्छी नजर में होना। देखिए, आप या तो अपने से बड़े या किसी व्यक्ति के गुड बुक्स में होंगे या बैड बुक्स में होंगे। So if you are in the good books of good books, that means कि आप उनके लिए मायने रखते हैं, वो आपको अच्छा समझते हैं। If you are in the bad books of someone, मतलब वो आपको बुरा समझते हैं। ठीक है, बुक्स की जगह ऑर्डर भी लिखा मिला होता है, O U D U R. ठीक है, स्पेलिंग में हो सकता है थोड़ी मिस्टेक हो, हालांकि यही होता है। तो in the good order of, in the bad order of. अगला है in the long run. In the long run का मतलब होता है फाइनली, अल्टीमेटली, अंततः, आखिरकार। मतलब इन the long run आपने एसएससी अचीव, एसएससी की जॉब ले ही ली, सो उसे कहते हैं अंततः, फाइनली कोई काम हो गया, इन the long run. अगला है in the blues. In the blues का मतलब होता है दुख संपात में, in dumps, depressed, in misery. ठीक है, ब्लू का मतलब ही होता है दुखी। ब्लू वर्ड से काफी सारे idioms बनते हैं, जैसे एक मैंने आपको बताया था ब्लू आइड बॉयज, ऐसा लड़का जिसको लोग हर कोई पसंद करेगा, सबकी आंखों का तारा। Beats beats black and blue, किसी को मर्सीलेसली पीटना, एकदम बुरी तरीके से पीटना। इन the blues का मतलब होता है दुख में होना। अगला देखिए आयोटा। आयोटा इडियम तो नहीं कहूंगा मैं, ये एक फ्रेज ही है। तो आयोटा का मतलब होता है वेरी स्मॉल अमाउंट। मैथ्स में आयोटा किसे बोलते हैं? इसे बोलते हैं ना आयोटा, सॉरी माइनस वन, इसको आयोटा बोला जाता है क्योंकि ये मात्रा बहुत छोटी होती है। ठीक है, आयोटा। और इस्टी बिस्टी ये इंपॉर्टेंट है, ये तो पूछा जाता है एसएससी में। इस्टी बिस्टी मतलब बोलते हैं कोई छोटी चीज होती है ना, उसको बोलते हैं टाइनी सा, स्मॉल सा, बिल्कुल छोटा सा, इस्टी बिस्टी। ठीक है, अगला है आयरन हैंड या आयरन फिस्ट। आयरन हैंड तो अभी हमने पढ़ा था starting of this, in the beginning of this video, कि आयरन हैंड का मतलब होता है किसी भी चीज को कड़ाई से पालन करना। आयरन फिस्ट पढ़ा था हमने, तो यहाँ पे है आयरन हैंड, यानी कि किसी भी चीज को कड़ाई के साथ पालन करना, in rigorous manner, control something in rigorous way. अगला है इन वोग। देखिए इन वोग का मतलब होता है something in fashion, V O G U E, vogue मतलब क्या होता है? फैशन में होना। एक होता है वोयाग। वोयाग का मतलब होता है जैसे समुद्री यात्रा। वोयाग का मतलब क्या होता है? समुद्री यात्रा। और वोग का मतलब क्या होता है? फैशन में होना। एक होता है वी, एक होता है V A G U E, vague. देखिए कितना कितना कॉमन डिफरेंस है तीनों में। इस वोग का मतलब फैशन, इस वेग का मतलब समथिंग हिडन, गुप्त, हश, छुपा हुआ। और इस वोयाग का मतलब होता है समुद्री यात्रा। सारा याद रखिए आप, ये सारे एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं। Ins and outs, ins and outs का मतलब होता है पूरी जानकारी, मायने, मिनट डिटेल। मिनट डिटेल देखिए, मिनट डिटेल का मतलब होता है बिल्कुल छोटी छोटी बारीकियों को भी ध्यान में रख करके पूरी डिटेल को अर्जित करना, ये होता है मिनट डिटेल का मतलब। और इंस एंड आउट्स का भी मतलब होता है थोरोली, किसी भी चीज को पूरी डिटेल में रखना। जैसे आप लोगों ने सुना होगा in day in day out, in day day in day out, day in day out. Day in day out का मतलब क्या होता है? डे, आप जब भी कोई काम डे इन डे आउट करते हैं मतलब आप उस काम को लगातार लगातार बार बार करे ही जा रहे हैं, ठीक है। सो इंस एंड आउट्स का मतलब भी होता है कंप्लीटली, पूरी जानकारी। अगला देखिए, in something in black and white मतलब होता है रिटर्न अवस्था में, रिटर्न लिखित रूप में देना, या फिर स्पष्ट बोलना, एक्सप्लेन करना किसी भी चीज को क्लियरली, या इन प्रिंटेड और रिटर्न फॉर्म, ठीक है। If you want to take leave you have to put application in black and white, ठीक है। अगला है इन फुल स्विंग। स्विंग का मतलब क्या होता है? एकदम स्विंग करना, लहराना, मस्ती करना। So in in full swing का मतलब होता है पूरे जोर शोर जोर शोर जोर जोश के साथ पूरी एक्टिविटी करना, at the height of activity, बहुत ज्यादा मौज मस्ती करना। अगला है in one's kitty. In one's kitty का मतलब होता है ऐसा पात्र जिसमें गुट के सभी लोग कुछ प्रदान करें। एक कंटेनर, एक कंटेनर टाइप का होता है जिसमें माना जाता है कि किसी भी ग्रुप के सारे मेंबर्स अपना छोटा छोटा कंट्रीब्यूशन उसमें करेंगे, उसे बोलते हैं इन वंस किटी, ठीक है।
तो दोस्तों कुछ इंपॉर्टेंट वन वर्ड सब्स्टिट्यूशंस हैं, जैसे कि morning prayer, evening prayer, swan song, भक्ति गीत, भजन, विताई गीत, ऐसे जो एसएससी में पूछे जाने वाले वन वर्ड हैं, इनको मैंने एक जगह कंपाइल किया है इस वीडियो में, आप उसे देख सकते हैं। तो उसके लिए आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिंक है, आपको वीडियो के एंड में भी हो सकता है दिख जाए, या फिर आप वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन में जाकर के भी देख सकते हैं। इसके अलावा वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन का पार्ट कंप्लीट हो चुका है, idioms and phrases भी हो रहा है और प्रीवियस ईयर के भी अपलोडेड हैं, जाइए उनको देखिए और अपना स्ट्रॉन्ग करिए एसएससी के लिए इंग्लिश इंग्लिश टॉपिक को। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। आज का वीडियो यहीं स्टॉप करते हैं। देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।